हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम मदरसन सुमी को कवर करने वाले हैं। उससे रिलेटेड कुछ अच्छा न्यूज़ भी आ रहा है और कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी आ रहा है, वो हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बाजार को देख लेते हैं। तो बाजार अभी आधे परसेंट की तेजी के साथ अठारह हज़ार एक सौ छियालीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। काफ़ी बड़ा ये प्लस पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है कि बाजार अठारह हज़ार के ऊपर आ चुका है और बाजार मतलब अपने दिन के हाई पे ही ट्रेड कर रहा है। ये बहुत बढ़िया बात है। और आज एक बात ये है, डेली बेसिस पे बाजार अठारह हज़ार के ऊपर आ रहा था लेकिन टिक नहीं पा रहा था और अठारह हज़ार के नीचे चले जा रहा था, लेकिन आज बाजार अठारह हज़ार के नीचे नहीं गया है। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है। खैर, अभी जितना भी माहौल है बाजार का वो बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है और बाजार के रिलेटेड आगे जो भी अपडेट आएगा हम जरूर आपको कवर करेंगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं संबंधना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड देश की सबसे बड़ी कंपनी है ऑटो कंपोनेंट बनाने वाली, और किस प्रकार से उसका स्टॉक वोलेटाइल हो रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं। चौहत्तर रुपये पच्चीस पैसे पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था चौहत्तर रुपये बीस पैसे, ओपन होता है चौहत्तर रुपये तीस पैसे, हाई लगाता है चौहत्तर रुपये पचास पैसे, और लो लगाता है तिहत्तर रुपये अस्सी पैसे। पचास हज़ार करोड़ की ये कंपनी है। पीई अर्निंग रेशियो भी बहुत बढ़िया है, आधे परसेंट से ज़्यादा का डिविडेंड यील्ड है, बावन बिक का ही बावन बिक का लो देख सकते हैं। और भरपूर दोस्तों इसने अपने शेयर होल्डर को रिटर्न दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। रिटर्न भी दिया है और साथ में बोनस भी बहुत दिया है। तो मतलब कुल मिला के ये जो रिटर्न दिख रहा है ऊपर ये बानवे हज़ार परसेंट का ये तो अलग है, और डिविडेंड और जो बोनस का अगर आप मिलाओगे वो तो अलग ही हमें देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी बढ़िया कंपनी हमें देखने को मिलती है। अभी हम सबसे पहले नेगेटिव न्यूज़ जो आ रही है उसको कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और ये अपडेट हमें कल का ही देखने को मिल रहा है। Samvardhana Motherson sees 1.6% equity change hand. Change hand मतलब दोस्तों किसी ने बेचा तो किसी ने खरीदा। अब बेचा कौन है दोस्तों, आप देख सकते हैं सुजीत क्रॉप लाइकली सेलर, मतलब ये कंपनी है सुजीत क्रॉप करके, और ये कंपनी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये कंपनी जापान की कंपनी है, ठीक है। इसने दोस्तों अपना जो माल है वो बेचा है और हंड्रेड मिलियन, हंड्रेड मिलियन मतलब दोस्तों मान के चल सकते हैं कि एक करोड़ के आसपास, एक करोड़ के आसपास जो शेयर यहाँ पर बिके हैं, ठीक है। मतलब 1.6% इक्विटी यहाँ पर दोस्तों चेंज हुई। खैर खरीदने वाले का नाम नहीं दिया गया है, ठीक है, कि किसने खरीदा है। और ये जो दोस्तों एक्सचेंज हुआ है ये सतहत्तर रुपए के प्राइस पे दोस्तों ये माल बिका है, ठीक है। और पहले भी दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस कंपनी ने पहले भी मतलब 2020 में, अक्टूबर 2020 में दोस्तों इसने 2.8 परसेंट का स्टेक तब भी दोस्तों इस कंपनी में से बेचा था। और जो motherson Sumi bearing India limited है उसमें भी दोस्तों एक ब्लॉक डील के जरिए 826 करोड़ का माल इसने जब भी बेचा था। कुल मिला के अगर देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा माल यहाँ पर बेच रहा है दोस्तों इस कंपनी के अंदर से। अब देखिए कोई भी बड़ा इन्वेस्टर, ठीक है, अगर इस प्रकार से माल बेचता है, ठीक है, तो उस पर उसका इम्पैक्ट स्टॉक पे नेगेटिव जाता है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों ब्लॉक डील होती है ना, तो ब्लॉक डील में एक बेचने वाला रहता है, एक खरीदने वाला रहता है। आप हमेशा देखिएगा, ठीक है, ब्लॉक डील में यही होता है, कभी भी ओपन मार्केट में ब्लॉक डील नहीं होती है। कोई बेचेगा ना तो सामने कोई खरीदने वाला भी रहेगा। लेकिन ब्लॉक डील का असर पॉजिटिव नहीं पड़ता कभी भी, हर बार नेगेटिव ही देखने को मिलता है, क्योंकि एक अच्छा इन्वेस्टर जो बहुत पुराने समय से दोस्तों कंपनी के अंदर निवेश करके बैठा हुआ है, अब वो अपना माल बेच रहा है, तो सामने वाले के दिमाग में ऐसी बात जाती है कि कंपनी के अंदर कुछ तो कुछ गड़बड़ी होगी, आगे परफॉर्मेंस बिगड़ेगा, तभी दोस्तों ये सामने वाला बंदा माल बेच के किसी दूसरे को देकर जा रहा है। ऐसा मतलब तरह तरह की जो नेगेटिव इमेज है वो दिखाई जाती है मार्केट में, जिसके कारण दोस्तों स्टॉक में क्या होती है, गिरावट हो जाती है। अब इस न्यूज़ के चलते स्टॉक में जो वोलेटाइल है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को हमें मिल रहा है। खैर कोई दिक्कत नहीं, अब हमें एक पॉजिटिव अपडेट भी देखने को मिल रहा है, वो भी देखते हैं दोस्तों। जेएम फाइनेंस जो कि एक डोमेस्टिक लेवल के ब्रोकरेज हाउस है, ठीक है, उन्होंने बाय रेटिंग दिया है, ठीक है, मदरसन सुमी को, और उसके साथ ही टारगेट प्राइस एक सौ पंद्रह रुपये का दिया है। बहुत ऊपर का ये टारगेट हमें देखने को मिल रहा है। स्टॉक का प्राइस तो अभी बहत्तर चौहत्तर रुपये चल रहा है, ठीक है, एक सौ पंद्रह रुपये जाना मतलब बहुत सारा रिटर्न मिलना, ठीक है। और इनका बोलना ये है कि एक सौ पंद्रह रुपये तक क्यों जाएगा, क्योंकि कंपनी का जो रेवेन्यू है, ठीक है, वो फाइनेंशियल ईयर 2025 तक, मतलब अब मार्च से 2024 आएगा और फिर एक साल बाद ये आने वाले मार्च से आने वाले मार्च के बाद 2025 लगेगा, वो 2025 पूरा खत्म होगा कुल मिला के दो साल बाद, दो साल या ढाई साल मान लीजिए, ढाई साल के अंदर अंदर कंपनी का जो रेवेन्यू है वो बढ़कर 36 बिलियन तक हो जाएगा, ठीक है, 36 बिलियन तक। अगर ऐसा हुआ ना तो जब हो सकता है कि शेयर का प्राइस एक सौ पंद्रह रुपये या उससे ऊपर भी निकल जाए। तो ये एक प्रकार से अगर देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया दोस्तों हमें यहाँ पर ये अपडेट देखने को मिल रहा है जेएम फाइनेंस की तरफ से। तो जरूर दोस्तों आप मदरसन सुमी को अपनी फोकस में रखकर चल सकते हैं। कंपनी का क्यू थ्री का नंबर कैसा आएगा वो तो हम आप लोगों को जरूर बताएंगे। अब यहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों, हम थोड़ा सा इसका जो फंडामेंटल कंडीशन है वो भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं संबंधना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड काफ़ी बढ़िया कंपनी देखने को मिलती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कंपनी का जो रिटर्न ऑन एम्प्लॉय है वो आठ परसेंट के आसपास है, रिटर्न ऑन इक्विटी साढ़े पाँच परसेंट के आसपास है। उसके साथ ही आप देख सकते हैं कि स्टॉक है ना अभी पचास दिन के मूविंग एवरेज के नीचे, दो सौ दिन के मूविंग एवरेज के नीचे, सॉरी पचास दिन के मूविंग एवरेज को सपोर्ट ले रहा है अभी और दो सौ दिन के मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है। उसके साथ ही दोस्तों कंपनी का क्वार्टरली बेस्ड परफॉर्मेंस देखिए, सितंबर क्यू में सेल्स किया था कंपनी ने 18,261 करोड़ का, ठीक है। ये सेल्स हर क्यू में कंपनी की इंक्रीज हो रही है। उसके साथ ही कंपनी का नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे ना तो 288 करोड़ का कंपनी को देखने को मिल रहा है। कंपनी का प्रॉफिट भी दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अच्छा देखने को मिला, क्यू ऑन क्यू बेसिस पे भी अच्छा देखने को मिला। उसी के साथ साथ सालाना तौर का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, मार्च 2014 में पूरे साल भर में कंपनी ने 30,414 करोड़ की सेल्स की थी। आज यही सेल्स सीधा सीधा डबल हो चुकी है 63,536 करोड़ पे। मतलब लॉन्ग टर्म के नज़रिए से जो व्यक्ति इस कंपनी को देख रहा है वो बेस्ट है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप देख सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस कैसा ऊपर जा रहा है। नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट भी कंपनी एक रेंज में निकाल रही है, लेकिन आगे जाके और ये अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। अभी आप अगर देखेंगे ना तो कंपनी का सेल्स 8% की तेज़ी से बढ़ रहा है, प्रॉफिट ग्रोथ सत्तावीस सत्तावन परसेंट माइनस में, क्योंकि कंपनी का जो सेल्स हुआ है ना उस सेल्स के हिसाब से कंपनी ने प्रॉफिट उतना नहीं निकाला है, क्योंकि मार्केट में आपने देखा होगा कि इस बीच में महंगाई कितनी आ गई थी। महंगाई के कारण कंपनी का जो माल है, खास करके जो रॉ मटेरियल है, कमोडिटीज़, अब आपको पता है कि गाड़ियों के पार्ट्स बनाने में, कार के पार्ट्स बनाने में जो कमोडिटी आती है वो कितने महंगे दाम पे आ रही थी। अब कमोडिटी सस्ती होने लगी है, ठीक है, कमोडिटी का जितना भी प्राइस है सस्ता होने लगा है, जो कच्चा माल था उसका प्राइस भी सस्ता होने लगा है, तो कंपनी अब यहाँ से थोड़ा बहुत प्रॉफिट बचाएगी। और उसके साथ ही कंपनी का दोस्तों यहाँ पर क्वार्टरली वो आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हैं। सितंबर क्यू में कंपनी के पास दोस्तों अच्छा खासा प्रमोटर का स्टेक था, एफआईआई का भी तगड़ा है, डीआईआई का भी तगड़ा है और गवर्नमेंट ने भी दोस्तों इसमें इंटर कर दिया है। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी हमें देखने को मिल रहा है इस कंपनी के अंदर। तो ज़रूर दोस्तों आप इस कंपनी को अपनी फोकस में रखकर चल सकते हैं। इस कंपनी से रिलेटेड क्यू टी का नंबर जब भी आएगा हम आप लोगों को जरूर अपडेट करेंगे, क्योंकि बहुत बढ़िया कंपनी देखने को मिलती है दोस्तों अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के पर्पज से देख रहे हो तो, क्योंकि प्रीवियस में आप परफॉर्मेंस देख लीजिए और आने वाला फ्यूचर का जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको यहाँ पर दिख ही रहा है, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को आप फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि और भी इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियो हम आप लोगों तक लाने वाले हैं। तो thank you दोस्तों।